दोस्तों जैसे जैसे हमारी उम्र होती है, कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है। कभी नसों में दर्द होता है, कभी नसों में कमज़ोरी आ जाती है, कभी जोड़ों में दर्द होता है दोस्तों, या हमारे हाथ पैर सुन्न पड़ जाते हैं। किसी काम को करने का मन नहीं करता है, बेवजह ही थकावट लगती है, ऐसा लगता बहुत बिना काम के ही थक गए हैं। यदि इसी तरह की परेशानी है दोस्तों तो आज आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेकर आई हूँ जो आपके नसों के दर्द, जॉइंट पेन, जोड़ों के दर्द, गठिया, अर्थराइटिस से राहत दिलाएगी। इस रेमेडी के लिए पहले हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर दोस्तों सौंफ का। हम सबके रसोई घर में ये सौंफ होती है। खाने के स्वाद, खाने की खुशबू को बढ़ाने के साथ ही साथ सौंफ का सेवन हमें कई बीमारियों से भी बचाता है। हमारे आँखों की रोशनी को तेज करता है सौंफ और मिश्री का सेवन। इसके अलावा सौंफ हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, हाजमे को दुरुस्त करती है सौंफ, कब्ज़ की समस्या को दूर करती है। अगली चीज़ जो कि लेंगे हम यहाँ पर इलायची। ये एक कार्डेमम जो होती है, इसे हम लोग छोटी इलायची भी कहते हैं। एक बड़ी इलायची भी होती है, वो नहीं लेना है, छोटी इलायची आपको लेना है। एक छोटी इलायची आप ले सकते हैं। पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, नसों में अकड़न जकड़न की समस्या आ गई है, नसों में ब्लॉकेज की समस्या है, ये सारी परेशानी दूर होगी। हमारे सेहत के लिए एक इलायची का सेवन, दिन भर में एक इलायची का सेवन बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है, गुणकारी है। तो किसी न किसी रूप में इलायची का सेवन करें, चाहे तो जब काढ़ा बनाते हैं तब ले सकते हैं, दूध में डालकर इलायची का सेवन आप लोग कर सकते हैं। किसी न किसी रूप में एक हरी इलायची का सेवन आप ज़रूर करें, हमें फ्रेश फील कराती है। और दूसरी चीज़ इसके साथ लेने वाली हूँ दोस्तों, जो कि एक पावरफुल औषधि से कम नहीं है, आयुर्वेद में महत्व रखने वाली ये जो दालचीनी होती है, इंग्लिश में हम लोग इसे सिनेमन स्टिक भी कहते हैं। खाने की खुशबू को बढ़ाती है, स्वाद को बढ़ाती है और इसका सेवन हमें कई बीमारियों से बचाता है। खून गाढ़े होने की समस्या को दूर करती है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है, हमारे नाड़ियों में बह रहे खून के प्रवाह को कंट्रोल करती है दालचीनी। कई तरीके से दालचीनी का सेवन किया जाता है। आप चाहें तो शुद्ध हल्दी का इस्तेमाल करें, चुटकी भर हल्दी भी इस रेमेडी में आप ले सकते हैं। हल्दी जोड़ों की सूजन को कम करती है, एक नेचुरल पेन किलर का काम करती है, दर्द निवारक गुणों से भरपूर होती है हल्दी। चुटकी भर जरूर लीजिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा टुकड़ा गुड़ का डाल दीजिए। गुड़ जो होता है वो आयरन से भरपूर होता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है, हड्डियों को जोड़ने में सहायता देता है और हमारी कमज़ोर नसों में ताकत देता है। शक्कर की जगह ना दोस्तों, किसी भी चीज़ को मीठा करना है तो कोशिश करें गुड़ का इस्तेमाल करें। चाय पिएं तो भी गुड़ की चाय पिएं दोस्तों।
तो यहाँ पर मैंने चार पावरफुल औषधियों का चयन किया है, चुनकर लिया है दोस्तों, जो कि हमारे सेहत के लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। एक बड़ा चम्मच भरकर आपको यहाँ पर सौंफ लेना है, एक हरी इलायची लेना है, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का लेना है। <clears throat> दालचीनी हाजमे को दुरुस्त करती है और हमारे खून को पतला भी करती है। कई बार बहुत से लोगों को खून गाढ़े होने की समस्या हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है, कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देती, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है दालचीनी। बहुत ही पावरफुल औषधि है। एक बर्तन में मैंने एक बड़ा चम्मच <clears throat> सौंफ लिया है, बारीक सौंफ, मोटी सौंफ, जैसी भी सौंफ है आप इसे ज़रूर लीजिए। सौंफ में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है। पोटेशियम होने के कारण हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है सौंफ का सेवन। एक छोटा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। एक हरी इलायची ली है मैंने, जिसे मैंने फोड़ दिया है ताकि अच्छी तरह से इसका सारा अर्क इस काढ़े में आ सके। दिन में एक बार लीजिए, सुबह ले सकते हैं तो सुबह लीजिए, नहीं टाइम है तो <clears throat> दिन में कभी भी ले लीजिए। सभी उम्र वाले इस काढ़े का सेवन कर सकते हैं, खासकर अब जबकि बारिश का मौसम आ रहा है, इस समय हमें हड्डियों में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। कई बार हमारी नसें सुन्न सी पड़ जाती हैं, सिर से लेकर पैर तक बंद नसों को खोल देगी, ये इतनी पावरफुल रेमेडी है। एक बड़ा ग्लास भरकर पानी डाला है और अब आप इसे उबलने रख दीजिए। करीब करीब आपको 10 मिनट तक इस काढ़े को उबालना है। जब अच्छी तरह से उबल जाए तो एक छोटा टुकड़ा गुड़ का जरूर डालिए। देखिए दोस्तों, जो डायबिटिक पेशेंट हैं, जिन्हें मधुमेह की समस्या है, वे यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इसे उबलने रख दीजिए। गैस की फ्लेम को स्लो कर दिया है ताकि सारी चीज़ों का अर्क धीरे-धीरे इस काढ़े में आ जाए। दिन में एक बार पीजिए, इतना ताकतवर है। शरीर में चुस्ती फुर्ती आएगी। घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है या माइग्रेन की समस्या है, ये सारी समस्याएँ आपकी दूर होने वाली हैं। ये इतना हेल्दी जो चीज़ मैं रेमेडी लेकर आई हूँ ना दोस्तों, बहुत ही हेल्दी है और आप दिन में एक बार इसका सेवन ज़रूर करें। सभी उम्र वाले लोग इस काढ़े का सेवन कर सकते हैं, खासकर बारिश के मौसम में। अच्छी तरह से इसे पाँच सात मिनट और बॉईल होने दीजिए ताकि सारी चीज़ों की गुडनेस इस काढ़े को अच्छी तरह से उबलने दीजिए ताकि सारी चीज़ों का अर्क आ जाए। और थोड़ा सा टुकड़ा आप गुड़ का डालें। गुड़ जो होता है दोस्तों, आयरन से भरपूर होता है, खून की कमी को दूर करता है, हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है, हमें एनीमिक होने से भी बचाता है और साथ ही साथ हमारी हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे आप दिन में एक बार पियेंगे ना, सिर से लेकर पैर तक बंद नसें खुल जाएंगी। जॉइंट पेन, गठिया, अर्थराइटिस, घुटनों से कटकट की आवाज़ आती है, चलने फिरने में तकलीफ होती है, ये सारी समस्याएं दूर होंगी। यहाँ पर एक चुटकी हल्दी का इस्तेमाल जरूर करिए दोस्तों।
चुटकी भर डालिए, ज़्यादा हल्दी मत डालिए क्योंकि अभी थोड़ा गर्माहट भी है। और फिर इसे आप दिन में एक बार आप ज़रूर लीजिए। इसमें सारी हेल्दी चीज़ों को चुनकर लिया है। दूध वाली चाय तो हम सभी पीते हैं, आप बिना दूध वाली इस चाय को दिन में एक बार एक कप आप ज़रूर लें। आपको तुरंत ही इसे लेने से राहत मिलेगी, सारी शारीरिक कमज़ोरी आपकी दूर होगी, काम करने में मन लगेगा, थकावट दूर होगी, शरीर में चुस्ती फुर्ती आएगी और दिन भर आप एनर्जेटिक फील करेंगे। नसों में जो कमज़ोरी आ गई है दोस्तों, या शरीर के किसी हिस्से की नस दब गई है, उन नसों को भी खोलेगा क्योंकि दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा डाला है। आप चाहें तो इस काढ़े की जो सामग्री छन्नी के ऊपर आई है, इसमें एक बार और पानी डालकर आप इसका इस्तेमाल दोबारा भी कर सकते हैं। और परिवार के सभी सदस्यों को वन फोर्थ कप आप ज़रूर दें। बड़े हैं जो एडल्ट हैं वो इसे एक कप भी ले सकते हैं। साथ ही मेरा यूट्यूब परिवार मुझे कमेंट जरूर करें, मेरे इस वीडियो को दुनिया के किस शहर से बैठकर देख रहे हैं। कमेंट में अपना नाम और शहर का नाम लिखें ताकि मैं जान सकूं ये वीडियो कहां से देखा जा रहा है और अगला वीडियो बनाऊं तो उस वीडियो में आपको धन्यवाद दे सकूं और आपका नाम अनाउंस कर सकूं। परिवार को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।